Hello students, welcome again in your own YouTube channel that is Trust Tutorials. तो आपका स्वागत है इस मेरी न्यू वीडियो के अंदर। तो बहुत सारे डाउट मैं स्टूडेंट से पूछता हूँ कि आपको कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जो आप डेली बेसिस पे फेस कर रहे हो। तो उसके अंदर पहला मैसेज था कि मुझे Maths nhi pasand। तो ये जो पहला मैंने प्रॉब्लम लिया है कि मुझे Maths nhi pasand, तो अगर आपको भी कोई अपनी प्रॉब्लम लिखनी हो तो मैं अपना Instagram का पेज यहाँ पे डाल दूँगा, तो वहाँ पे जाके अपनी प्रॉब्लम को मेंशन कर दो या फिर कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन कर दो, बिलो नीचे आ रही होगी यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अब क्या है कि सबसे पहले हम इस प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करते हैं कि भाई मुझे Maths nhi pasand। तो ये जो प्रॉब्लम होती है, जो भी इंटरेस्ट और या फिर जो मुझे जिसमें इंटरेस्ट नहीं है, वो that depend upon our mind, हमारे माइंड के ऊपर डिपेंड करता है वो। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको चॉकलेट बहुत ज़्यादा पसंद है तो आपको चॉकलेट इसलिए पसंद है because वो आपको प्लेजर प्रोवाइड करती है। अगर आपके घर में बहुत सारी चॉकलेट मैं रख दूँ और आपको बोलूँ कि रोज़ की आपको एक डेयरी मिल्क खानी है सौ रुपये वाली, ठीक है, अब उसके बाद आप देखना कि दस दिन के बाद आपको वो डेयरी मिल्क की पसंद आनी नहीं आएगी, बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा डेयरी मिल्क। आप चाहोगे कि चॉकलेट खानी तो फिर फाइव स्टार खाऊँ या फिर कोई और अदर चॉकलेट खाऊँ, ठीक है। तो ऐसा ही होता है, जिस चीज़ के अंदर हम ज़्यादा टाइम देने लग जाते हैं, ज़्यादा उस चीज़ को कंज्यूम करते हैं तो हमें वो पसंद नहीं आते। वैसे ही Maths है, ठीक है। अब Maths के अंदर साइकोलॉजी कहाँ काम आती है, तो साइकोलॉजी क्या होती है कि फॉर एग्जांपल कि आपके साथ एक इवेंट हुआ, ठीक है, आपके साथ एक इवेंट हुआ कि मैंने आपको बहुत सारी चॉकलेट एक साथ प्रोवाइड कर दी और आपका वो क्या हुआ, अनप्लीजेंट सा साउंड करने लगा, आपका पेट ख़राब होने लगा, आपका माइंड मना करने लगा कि मेरे को चॉकलेट नहीं खानी, आपको वोमिट जैसा फील होने लगा। तो अब उसके बाद आपका माइंड क्या कहेगा, आपके माइंड के अंदर जाएगा कि भाई अब चॉकलेट नहीं खानी। वैसे ही हमारे यहाँ पे तीन स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला होता है कोई भी एक्सीडेंट होना, कोई भी इवेंट होना। जब कोई भी इवेंट होता है उसके बाद हमारा, हमारा माइंड ये देखता है कि उससे हमें क्या मिला, क्या मैं उस चीज़ के बाद सक्सेसफुल फील करने लगा, क्या मुझे उसके बाद प्लेजर मिला, या फिर हो सकता है उसका अपोजिट कि मुझे फेलियर फेस करना पड़े, या फिर मुझे अनप्लीजेंट सा फील हो रहा है कि मेरे को अच्छा फील बिल्कुल भी नहीं हो रहा, अनइंटेंशनली फील होता है मेरे को यार ये चीज़ काम नहीं करनी पसंद, ठीक है। अब होगा क्या कि ये सारी चीज़ें अगर आप सक्सेस पा रहे हो या फिर आपको वो एक चीज़ प्रोवाइड कर रही है हैप्पीनेस, तो वो आपके माइंड के अंदर जाएगी, सबकॉन्शियस माइंड के अंदर आपको एक फीड मिल जाएगी कि यार ये काम करने से मुझे अच्छा लगता है, मुझे दोबारा ये काम करना है, ठीक है। लेकिन अगर आपको सक्सेस नहीं मिलती है, आपको एक फेलियर फेस करना पड़ता है, आपको एक सैड सा फेस फील करना पड़ता है, तो आपका माइंड कहेगा कि भाई ये काम दोबारा से नहीं करना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, तो Maths में हमारा इंटरेस्ट क्यों कम हो जाता है, तो उसके पीछे एक रीज़न है। तो फॉर एग्जांपल कि आपने एक टेस्ट दिया, आप उसके लिए प्रिपेयर्ड थे सेवन्थ एट्थ क्लास या फिर नाइन्थ क्लास में, आपने एक Maths का टेस्ट दिया और आपके उसके अंदर नंबर अच्छे नहीं आए, बिल्कुल भी आप उसमें अच्छा प्रिपेयर नहीं कर पाए, और फॉर एग्जांपल कि आप एक काल को फेल हो गए। अगर आप फेल हो जाते हो तो अब आपका माइंड क्या बोलेगा, अब आपका माइंड बोलेगा भाई मुझे Maths nhi pasand। आपके पेरेंट्स क्या पूछेंगे, यार तू Maths में अच्छा प्रिपेयर क्यों नहीं कर पाया, तो बच्चा क्या कह देगा कि बच्चा कह देगा कि मुझे Maths समझ नहीं आती मम्मी, जब आप मुझे Maths समझ नहीं आती, मेरे से Maths नहीं होती, मैं टेंथ के बाद Maths नहीं लूँगा, तो वो ब्लेम करना स्टार्ट कर देता है। Because ये ह्यूमन का नेचर है। ह्यूमन नेचर क्या करता है, अगर उससे कोई चीज़ नहीं होती तो वो फर्स्ट क्या करता है, अपने ऊपर नहीं लेता, दूसरों के ऊपर दे देता है। उस दूसरों के ऊपर क्या कर देता है, ब्लेम कर देता है। तो हमारा माइंड हमारे ऊपर ही ब्लेम करने लग जाता है कि मेरे को तो Maths पसंद नहीं है। तो वहीं से पहला स्टेप स्टार्ट हो जाता है। एक बार बच्चे के कम नंबर आए, उसके बाद हमारे दिमाग में क्या आ जाता है कि मेरे को Maths nhi pasand, मुझे Maths nhi pasand, मेरे से Maths नहीं होती, और सौ तरीके की अलग लाइन है, ठीक है। अब इससे बचने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले रीज़न पकड़ते हैं। तो रीज़न कि भाई उस टेस्ट में उस बच्चे के नंबर क्यों नहीं आए Maths के, तो उसके बाद तीन रीज़न हो सकते हैं। तो सबसे पहला रीज़न है कि भाई उसका कॉन्सेप्ट ही क्लियर ना हो। सबसे पहला रीज़न क्या है कि उसका Maths को लेके उस टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। सेकंड टॉपिक क्या हो सकता है कि भाई सेकंड प्रॉब्लम, सेकंड रीज़न हो सकता है कि यार उसके जो कॉन्सेप्ट तो चलो क्लियर है, लेकिन उसका जो ड्रिल है, उसने जो practice, उसने practice कम करी, जिसकी वजह से उस टाइम मतलब पेपर के टाइम वो फॉर्मूला भूल गया, या फिर उसको अप्लाई करना भूल गया, या फिर उसके अंदर कोई चीज़ उसने गलती कर दी। थर्ड चीज़ होता है इन हरी, जो टॉपर बच्चे करते हैं भाई, जिनको सब कुछ आता है ना, वो जल्दबाजी में Maths का क्वेश्चन गलत कर देता है भाई, जल्दबाजी बहुत रहती है। फॉर एग्जांपल आपको एक टॉपिक आता है, बहुत अच्छे से आता है, तो कभी कभार हम क्या करते हैं कि हम मेरे को आता तो फटाफट फटाफट के चक्कर में, पेपर ख़त्म करने के चक्कर में कभी प्लस गलत कर दी, कभी माइनस गलत कर दी, कभी फॉर्मूला गलत लगा दिया, और हम कॉन्फिडेंस से सोचते हैं कि यार मेरा पेपर तो बहुत अच्छा गया था, मैं तो बहुत अच्छा स्कोर करने वाला हूँ, लेकिन होता क्या है रिजल्ट के अंदर इसका उल्टा, कि हमारे पेपर में नंबर अच्छे नहीं आ रहे होते। सेकेंड, अब तीन रीज़न पता चल गए। तो पहला रीज़न था कॉन्सेप्ट क्लैरिटी, सेकेंड रीज़न था हमारा कि उसमें हमने ड्रिल नहीं करी, practice नहीं करी, और जो हमारा थर्ड रीज़न था कि भाई उसके अंदर हमने हरी के चक्कर में, मतलब जल्दबाजी के चक्कर में कोई ना कोई कॉन्सेप्ट गलत कर दिया, या फिर प्लस माइनस ही गलत कर दी, इंटीजर का निशान नहीं देखा वगैरह वगैरह, बहुत सी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। अब इसको ठीक करने का तरीका क्या है? अब होता क्या है कि सेवन्थ में आपने कुछ टेस्ट में अच्छे नंबर, अच्छे नंबर नहीं आए, एट्थ में, नाइन्थ में, अब टेंथ में आप पहुँच गए, ठीक है। अब टेंथ में पहुँचने के बाद आपके दिमाग ने ये फीड कर लिया अपने अंदर, फील्ड कर लिया उस चीज़ को कि मेरे को Maths nhi pasand। तो यार ये चीज़ आपकी एक दिन में नहीं आई कि यार कि Maths मेरे को नहीं पसंद, ये आपके एक दिन से नहीं आई क्या फिर एक इवेंट से नहीं आई, बहुत सारे इवेंट हुए, बहुत बार आपके नंबर कम आए, आपने practice बहुत करी फिर भी आपके नंबर नहीं आए, तो आप उसे अनहैप्पी फील करने लगे और आप Maths से दूरियाँ बनाने लगे कि भाई अब मेरे को Maths नहीं करनी, मैं एस एस टी पढ़ लूँगा, मैं इंग्लिश पढ़ लूँगा, हिंदी पढ़ लूँगा, लेकिन Maths की बारी जब आएगी ना मैं उससे पीछे भागूंगा, भाई Maths अच्छी नहीं है बस मेरी, ठीक है। तो अब उसके लिए एक दिन में अगर ये प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हुई है तो एक दिन में ये प्रॉब्लम सोल्व भी नहीं होने वाली, ठीक है। उसके लिए मैं आपको एक असर देता हूँ भाई, एक दवाई जिसका नाम है 3P। अब वो 3P क्या है? Practice, practice और practice.
3P क्या है? practice, practice और practice. ये तीन पी अगर आपने फॉलो कर लिए ना तो होगा क्या, सुनो। पहला पी, फॉर एग्जांपल आपने पहली एक्सरसाइज स्टार्ट करी, पहली एक्सरसाइज स्टार्ट करने के बाद आपको वो एक्सरसाइज हैप्पीनेस फील करेगी, यार मेरे को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, अब मैं ये एक्सरसाइज कर लूँगा। सेकंड पी मतलब दोबारा जब आप practice करोगे, सेकंड पी की बारी जब दोबारा practice करोगे तो आपका जो अंडरस्टैंडिंग level है वो आपका इंक्रीज हो जाएगा। और थर्ड पी का मतलब P for practice, third P के अंदर पी ही रिलेटेड है, that is permanent. आपकी वो जो टॉपिक है, आपका जो वो Maths का कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल permanent हो जाएगा। तो पहला पी प्रोवाइड देगा आपको हैप्पीनेस कि भाई आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता जा रहा है। सेकंड पी आपको प्रोवाइड करेगा अंडरस्टैंडिंग level, थर्ड पी आपको आपको देगा पी permanent. ठीक है, तो तीन पी हैं, तीन पी के तीन अलग अलग लॉजिक हैं, तो मैंने आपको समझा दिया। आप करना क्या, आप एक एक्सरसाइज लेना, पहले चैप्टर से स्टार्ट हो जाओ, पहले चैप्टर में अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो, टीचर ने पढ़ा दिया, घर आ जाओ, पहली एक्सरसाइज स्टार्ट कर लो। पहले एक्सरसाइज स्टार्ट करने के बाद उस एक्सरसाइज को दोबारा करो, उस एक्सरसाइज को फिर से दोबारा करो। जब आप उसको तीन बार कर लोगे, तीसरी बार तक वो permanent हो जाएगी। अब उसको बोलो कि भाई अपने पेरेंट्स के पास जाओ या टीचर के पास जाओ, अपने फ्रेंड के पास जाओ कि भाई अब इस एक्सरसाइज का मेरा टेस्ट ले लें। अब उस टेस्ट लेने के बाद क्या होगा, मान लो दस नंबर का टेस्ट हो तो आपके दस में से दस आ जाएंगे, आठ आ जाएंगे, नौ आ जाएंगे। ठीक है जी, अब दस नंबर आ गए। अब आपका माइंड क्या करेगा, एक हैप्पीनेस प्रोवाइड करेगा आपका माइंड, यस यस कहते हैं ना भाई एग्जाम अच्छा जाए तो बहुत बढ़िया हो गया, बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया यार, फोड़ दिया मैंने तो आज एग्जाम। ठीक है, तो ऐसा जब हैप्पीनेस फील होगी ना, अंदर से खुशी महसूस होगी, तब आप चाहोगे कि यार मैं दोबारा से Maths कर सकता हूँ, यार मेरा तो इंटरेस्ट क्रिएट होने लग गया, मेरा इंटरेस्ट क्रिएट होने लग गया। अब यह प्रॉब्लम कहाँ पे जाके अटके कि जब आप उसको एक बार अप्लाई करोगे, दूसरी बार अप्लाई करोगे। फॉर एग्जांपल आपने ये जो मेरी practice है दो चैप्टर तक कर ली, तीन चैप्टर तक कर ली, चौथे चैप्टर पे आप अटक गए। अब चौथे चैप्टर पे आप ये तीन पी वाले स्ट्रेटजी भूल गए और आपके नंबर फिर से कम आ गए। तो आपको ऐसा होने नहीं देना है, आप तीन पी वाली practice स्टार्ट करो जब तक आपका माइंड ये ना सोचने में मजबूर हो जाए कि आपको Maths अच्छी लगती है। पहला इवेंट होगा, आपके अच्छे नंबर आएंगे, आपका माइंड सोचेगा वेरी गुड यार मैंने कर दिखाया, यार मैंने कर दिखाया, मम्मी ये देखो, पापा ये देखो, भाई ये देख कितना बढ़िया नंबर आया मेरे, बहन ये देख कितने बढ़िया नंबर आया मेरे। ठीक है, उसके बाद क्या होगा कि वो लोग आप उनको अब नहीं दिखाना चाहोगे, आप अपने अंदर खुशी महसूस करोगे, यार मैंने दोबारा से अच्छे नंबर आ गए, यार मज़ा आ गया, क्या वीडियो दिखाई थी सर ने, यही करना है मेरे को, तीन पी वाला थ्री टाइम practice वाला ये स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है। अब उसके बाद क्या होगा, धीरे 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 आपका माइंड आपसे ये सोचवा देगा, ये सोचने मजबूर हो जाएगा कि यस मैं Maths कर सकता हूँ, मेरी Maths अच्छी है। और उसके बाद आप ये तीन पी वाली स्ट्रेटजी अपनाओ ना अपनाओ, उसके बाद आपसे खुद से मन करेगा कि मैं practice करूँ, तीन बार के आप तीस बार भी उस क्वेश्चन को निपटा लोगे यार, उस क्वेश्चन को तीस बार भी निपटा लोगे। जब आपका माइंड ये बोल देगा ना कि मेरे को ये चीज़ पसंद है, वो बार बार उस चीज़ को करने के लिए फॉलो करेगा आपको यार करना, आज Maths क्यों नहीं करी तूने, ये माइंड बोलेगा आपको कि आज तूने Maths क्यों नहीं करी, ये मेरा वादा है। तो स्टार्टिंग में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है इस 3P strategy से, लेकिन एक लॉन्ग टाइम में आपकी साइकोलॉजी भी ठीक हो जाएगी कि यस मेरे को Maths अच्छी लगती है, और आप खुद से Maths करने में इंटरेस्टेड हो जाओगे। और एक टाइम ऐसा आएगा कि आपके नंबर यहाँ से यहाँ हो जाएंगे टॉप के अंदर, और आप टॉप फाइव स्टूडेंट्स के अंदर आ जाओगे अपनी क्लास के। बस मेरे आज की वीडियो में इतना ही। तो प्लीज़ इस स्ट्रैटेजी को, 3P वाली स्ट्रैटेजी को फॉलो करो। मेरा चैनल का यहाँ पे एक लोगो बना रहा होगा, मेरी फ़ोटो होगी जिसके अंदर उसको दबाओ, सब्सक्राइब का बटन होगा, सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को अगर आप न्यू सब्सक्राइबर हो तो, ठीक है। ओल्ड सब्सक्राइबर तो सब्सक्राइब है ही यार, ठीक है। और new subscriber please bell icon को भी हिट कर देना। और यहाँ पे एक, एक दो मेरी और वीडियोज़ आ रही होंगी जो और हेल्पफुल होंगी आपके लिए, तो प्लीज़ उनको भी वॉच कर लो। फिर मिलते हैं एक और एजुकेशन वीडियो के साथ। होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। बाय बाय। और हाँ, लाइक ज़रूर कर देना मेरी वीडियो। Bye bye.